Hello students, I again welcome you to my YouTube channel CA Romil Jain. और बेटा आज के video में जो हम लोग डिस्कस करेंगे, मैंने पिछले video में क्वेश्चन 23 और 24 डिस्कस किया था। आज मैं उससे आगे क्वेश्चन डिस्कस करूंगा और कुछ क्वेश्चन तुमको होमवर्क दूंगा, तुमको तुम्हारे लेवल पे करने होंगे, ठीक है ना बेटा। चलो तो कमिंग टू नेक्स्ट, सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 25 की। The balance sheet of Sadhu, Raja and Karan, who were sharing profit in the ratio four is to two is to four on 31st March 2012 was as follows. तो ये बैलेंस शीट गिवन है अपने को तीन पार्टनर की, साधु, राजा एंड करण, जो प्रॉफिट शेयर कर रहे हैं four is to two is to four में थर्टी फर्स्ट मार्च 2012 को इस तरह गिवन है, ठीक है। Sadhu died on thirty first July 2012, तो साधु की डेथ थर्टी फर्स्ट जुलाई 2012 को होती है, मतलब अप्रैल, मई, जून, जुलाई, फोर मंथ्स के बाद होती है इस साल के अंदर, ठीक है ना। The deed provide that on the death of any partner, goodwill value होगा टू ईयर परचेज एवरेज पिछले तीन सालों का, share of profit calculated on basis of sale, sale पिछले साल की साढ़े चार लाख है और इस साल की सेल दो लाख सत्तर हजार रुपए, तो लास्ट ईयर की सेल फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड है और करंट ईयर सेल टू सेवेंटी है। पिछले साल का profit one lakh twenty five thousand है, interest on capital five percent per annum पे और एवरेज प्रॉफिट पिछले तीन साल का फिफ्टी फाइव थाउजेंड है, ठीक है। तो ये बैलेंस शीट गिवन हमको साधु, राजा, करण की। साधु की डेथ होती है, फर्स्ट पार्टनर की डेथ होती है, तो remaining two is to four बचा, तो टू इज टू फोर मतलब वन इज टू टू इनका रेशियो बच गया, ठीक है ना। अब डीड ये सब चीजें प्रोवाइड कर रही है हमको, साधु का कैपिटल अकाउंट बनाना है उसके एग्जीक्यूटर को देने के हिसाब से, ठीक है ना। अब कैपिटल अकाउंट कैसे बनेंगे, मैंने आपको कल भी एक फॉर्मेट बताया था लास्ट क्लास में। जब भी हम कैपिटल अकाउंट बनाते हैं, ओपनिंग बैलेंस एटी थाउजेंड का पेमेंट करना है उसको, जनरल रिजर्व का ऑलरेडी एडजस्टमेंट है। इसमें एक चीज ध्यान रखना, असेट साइड में साधु का लोन भी है। अब असेट साइड में साधु का लोन है, इसका मतलब क्या हुआ बच्चों कि हमको साधु से पेमेंट लेना है, ठीक है ना, उसको देना नहीं है, मतलब ये कैपिटल के अंदर कम करेंगे हम लोग, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, मैंने आपको बताया था पहले कैपिटल का बैलेंस लिख लें, जनरल रिजर्व को डिवाइड कर लें हम लोग, goodwill एडजस्टमेंट कर लेते हैं और साधु के लोन को लिख लेते हैं, ठीक है ना। सबसे पहले बैलेंस शीट को कॉपी करता हूं, तो ओपनिंग बैलेंस एटी, टेन थाउजेंड को फोर टू फोर में डिवाइड कर दूं मैं, और लोन को मैं डेबिट साइड लिख देता हूं, ठीक है ना। तो फर्स्ट एडजस्टमेंट तुम देखो, मैंने ओपनिंग बैलेंस एटी थाउजेंड लिख लिया, जनरल रिजर्व को डिवाइड कर दिया फोर थाउजेंड और साधु का लोन मैंने ट्वेंटी थाउजेंड लिख लिया, ठीक है ना। अब नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं। पहला पॉइंट बोल रहा है goodwill of firm value two year purchase average पिछले तीन साल का लेना है, ठीक है ना। अब पिछले तीन सालों का एवरेज हमको गिवन है फिफ्टी फाइव थाउजेंड, पिछले तीन सालों का एवरेज प्रॉफिट गिवन है हमको फिफ्टी फाइव थाउजेंड। अब बताओ अगर एवरेज प्रॉफिट फिफ्टी फाइव थाउजेंड, goodwill कितनी होगी, fifty five thousand into two, goodwill कितनी हो जाएगी, fifty five thousand into two, one lakh ten thousand की goodwill हो जाएगी। तो अब goodwill का एडजस्टमेंट कैसे करना है, तो मैंने लिखा फिफ्टी फाइव थाउजेंड इंटू टू, तो goodwill अपनी होती है वन लाख टेन थाउजेंड की, goodwill होती है वन लाख टेन थाउजेंड की, ठीक है ना। अब वन लाख टेन थाउजेंड जिस पार्टनर की डेथ हुई उसका शेयर तो one ten into four by ten, वन टेन में जिसकी डेथ हुई उसका शेयर फोर बाई टेन है, तो फोर बाई टेन के हिसाब से वो वैल्यू आती है फोर्टी फोर थाउजेंड। जिसको डिवाइड कौन से रेशियो में कर देंगे हम लोग, गेनिंग रेशियो के अंदर। कौन से रेशियो में करेंगे, गेनिंग रेशियो, जो कितना है वन इज टू टू है गेनिंग रेशियो, ठीक है ना, क्योंकि जो बच गया four is to two is to four, first partner की डेथ हुई, बचा कितना टू इज टू फोर, तो गेनिंग रेशियो आया वन इज टू टू। तो इस फोर्टी फोर थाउजेंड को हम लोग डिवाइड करते हैं gaining ratio one is to two में। तो जब वन इज टू टू में डिवाइड करते हैं तो अमाउंट कितना आ जाएगा, राजा करंट देंगे इसको, तो by Raja's capital forty four into one by three, by current capital forty four into two by three. तो ये अपन ने अमाउंट डिवाइड कर दिया गेनिंग रेशियो में, जो है one is to two gaining ratio है, ठीक है ना। फिर उसके बाद इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पांच परसेंट के हिसाब से देना है। अब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल तो एटी थाउजेंड पे फाइव परसेंट फोर मंथ्स का, तो अब एटी थाउजेंड पे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अगर हम देते हैं तो आप कैलकुलेशन अगर करते हो तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल एटी थाउजेंड पे फाइव परसेंट फोर थाउजेंड आता है और फोर मंथ्स के लिए करोगे तो वन थाउजेंड रुपी का अमाउंट आ जाएगा। एटी थाउजेंड पे फाइव परसेंट फोर मंथ्स का, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल वन थाउजेंड का अमाउंट आता है अपने सामने, ठीक है ना। प्रॉफिट हमको कैलकुलेट करना है टर्नओवर मेथड के हिसाब से, जिसमें हमको पिछले साल की सेल्स गिवन है फोर फिफ्टी और करंट ईयर की सेल टू सेवेंटी गिवन है। प्रॉफिट वन ट्वेंटी फाइव है, तो one twenty five upon four fifty करोगे तो नेट प्रॉफिट का रेशियो आ जाएगा। तो नेट प्रॉफिट का रेशियो twenty seven point seven seven percent आता है। इस twenty seven point seven seven percent को two lakh seventy thousand current year की सेल पे अप्लाई किया तो ये जो प्रॉफिट है करंट ईयर का प्रॉफिट आ गया, ठीक है ना। और इंटू फोर बाई टेन करेंगे तो साधु का शेयर आता है थर्टी थाउजेंड रुपीज, ठीक है। तो by P and L suspense thirty thousand आता है, ठीक है ना। तो इन सबको ऐड करके जब इसको माइनस करेंगे तो फाइनल साधु को एग्जीक्यूटर को पेमेंट करना है वन लाख थर्टी नाइन थाउजेंड, ठीक है ना। तो हमको फाइनल पेमेंट करना रहा one lakh thirty nine thousand to Sadhu's executor account, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ कंप्लीट होता है जो हमने अभी डिस्कस किया, ठीक है ना। कोई भी डाउट हो बेटा मेरे को व्हाट्सअप कर देना, double nine two nine four double one three six one मेरा नंबर है। और अच्छे से पढ़ो, है ना, तुम ढंग से पढ़ो, मेरे चैनल पे पढ़ो, कहीं ट्यूशन व्यूशन नहीं जाना अपने को, ठीक है ना। अच्छे से पढ़ोगे तो सब चीजें समझ आ जाएगी, और नालायकी करोगे तो कुछ भी समझ नहीं आएगा। तुम लोग रेगुलर बेसिस पे अपने लेवल पे एफर्ट करते रहो। क्वेश्चन मैं सारे करा रहा हूँ, तुम्हारे फीडबैक भी मेरे को मिलते हैं, अच्छे फीडबैक मिल रहे हैं मेरे को, तो मैं उसको और अच्छे से एफर्ट डाल के तुमको करा दूंगा, ठीक है बेटा। चलो, thank you all of you. Now coming to next question बेटा, दैट इज क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। पढ़ना ध्यान से। X and Y are partner, the deed provide inter alia. अब एक्स और वाई पार्टनर है और डीड क्या प्रोवाइड करती है? Account be balance on thirty first March every year, profit divide X one half Y one third and carry to reserve one sixth, ठीक है। Event of death is executor entitled to capital, proportion of profit on the basis of average of last three completed year, goodwill proportion of total profit of three preceding year. ये हमको बैलेंस शीट गिवन है।
Profit for 3 year ended were 4200, 1300, 4500. Y died on 1st August 2020, prepare necessary account, ठीक है। तो क्वेश्चन हमको बोल रहा है हमको नेसेसरी लेजर अकाउंट्स बनाने हैं, ये हमको इन्फॉर्मेशन गिवन है। वाई की डेथ होती है ऑन 1 अगस्त 2020। अब बताओ अगर वाई की डेथ 1 अगस्त 20 को होती है तो अप्रैल, मई, जून और जुलाई, ये 4 महीने का टाइम हो गया। अब इस क्वेश्चन के अंदर आप एक देखना, एक्स को 1 हाफ है और वाई को 1/3 है, मतलब ratio 1 half is to 1/3 है, है ना, एक्स और वाई का। ये रिजर्व 1/6 का कोई मतलब नहीं है इस क्वेश्चन के अंदर, ये इंफॉर्मेशन कंफ्यूज करने के लिए ऐसा कुछ भी मतलब नहीं है। तो आपका रेशियो अगर आप बैलेंस करोगे तो थ्री टू टू आपका रेशियो आ जाएगा, ठीक है ना। अब अगर मैं बात करता हूँ क्वेश्चन अगर हम सॉल्व करते हैं, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, 3 सिर्फ एक ये वाला पॉइंट नया है, बाकी इसका ऐसा कोई मतलब है नहीं इसके अंदर, ठीक है ना। There is no meaning for the reserve, जब आप बनेगा फाइनली वो 1/6 ऑलरेडी बन चुका है वो, ठीक है ना। तो ओपनिंग बैलेंस 6000, रिजर्व 3000 था, 3000 का अंदर वाई का शेयर 2/5 है। प्रॉफिट अगर हमको निकालना है तो एवरेज पिछले 3 सालों के हिसाब से निकालना पड़ेगा, तो पिछले 3 सालों का एवरेज 4200 आता है। 4200 जो एवरेज शेयर है उसमें हम 4 मंथ्स इस बार रहा है तो फर्म का प्रॉफिट ये हुआ और वाई का प्रॉफिट 2/5 हुआ, तो ये अपना वाई का शेयर आ जाएगा। goodwill का शेयर, टोटल goodwill आती है फर्म की, क्योंकि क्वेश्चन क्लियरली बोल रहा है goodwill का शेयर टोटल प्रॉफिट के हिसाब से निकलेगा, एवरेज के हिसाब से नहीं। goodwill का शेयर टोटल प्रॉफिट के हिसाब से निकलेगा, तो टोटल प्रॉफिट 12,600 है 3 सालों का, वाई का शेयर 12,600 इंटू 2/5, ये वाई का शेयर आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये goodwill एक्स कंपनसेट करेगा, अब एक्स कैपिटल 5040 आ जाएगा। इसको सॉल्व करोगे तो आएगा 5040, ठीक है ना। इसको टोटल करके यहाँ पे लिखा तो ये फाइनल अपना वाई का एग्जीक्यूटर आ गया 12,800 रुपीज, ठीक है ना। तो क्वाइट सिंपल क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 26 थे, ठीक है ना। नो अब अगला क्वेश्चन है 27, क्वाइट सिंपल क्वेश्चन है, ये आप होमवर्क में करोगे। 27 इज क्वाइट सिंपल, ये होमवर्क में करोगे। 28th क्वेश्चन पे हम लोग नजर डाल देते हैं। 28th क्वेश्चन देखना बेटा। On 31st March 2014 balance sheet of Pooja, Qureshi and Ross. 31st March 2014 को बैलेंस शीट पूजा, कुरैशी और Ross who were partners in a firm इस तरह है। Qureshi died on 1 July 2014। अब कुरैशी की डेथ होती है 1 जुलाई, मतलब अप्रैल, मई और जून, 3 मंथ्स हो रहा है, ठीक है ना। प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो 211 होगा। On the death of partner deed ये प्रोवाइड कर रही है कि शेयर इन प्रॉफिट मिलेगा till date of his death will calculate on basis of average of 3 completed year. Goodwill will calculate on total profit of last 2 year. Interest on loan given by firm to partner charge at 6% और 4000 whichever is more. Profit पिछले 3 साल का 45, 48, 33। Prepare Qureshi capital account to be render to executor. अपने को कुरैशी कैपिटल अकाउंट बनाना है जो उसके एग्जीक्यूटर को मिलना चाहिए, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन मैं कराया हूँ, वैसे क्वाइट सिंपल क्वेश्चन है, तुम अपने लेवल पर ट्राई करना, नहीं आया तो मुझसे फिर वापस तुम सोल्यूशन को देख लेना, ठीक है ना। Now coming to question 28।
तो देखो बेटा क्वेश्चन नंबर 28 का जो सोल्यूशन है वो मैंने एक बार पूरा तुम्हारे सामने कर रखा है, तुम लोग देख सकते हो। सबसे पहले हमने कुरेशिया कैपिटल अकाउंट लिख लिया, ओपनिंग बैलेंस 1 लाख रुपीज है, 1 लाख ओपनिंग बैलेंस लिख लिया। रिजर्व 2 लाख का है और ratio two is to one is to one है। 2 लाख का रिजर्व है, ratio two is to one is to one है, तो 2 लाख का वन बाय फोर, तो रिजर्व 50,000 लिख लिया हम लोगों ने। रिजर्व के बाद हम लोगों को क्वेश्चन अगला पॉइंट ये बोल रहा था कि share in profit till date of the death calculate average पिछले 3 सालों का करना है। तो profit till date of death पिछले 3 सालों का एवरेज लेना था हमको, ठीक है ना। तो profit till date of death में हमको पिछले 3 सालों का एवरेज लेना था। ये पिछले 3 साल के प्रॉफिट थे, इनका एवरेज आया 42,000, ठीक है ना। अब ये जो 42,000 है, अगर मैं देखता हूँ इसकी जो डेथ हुई है वो डेथ हुई है 1 जुलाई को, तो 1 जुलाई को डेथ हुई है, मतलब अप्रैल मई जून 3 मंथ्स का रहेगा, है ना यहाँ पर। अब बेटा 28 क्वेश्चन अभी हमने डिस्कस किया था, 29th में आपको करवा रहा हूँ, बट 28 के बिल्कुल सेम पैटर्न का क्वेश्चन नंबर 30 है जो आप होमवर्क में करोगे, क्वेश्चन नंबर 31 है वो आप होमवर्क में करोगे, ठीक है ना। दो क्वेश्चन बता रहा हूँ, 30 और 31 आप होमवर्क में करोगे, 28 हम लोग अब 29 हम लोग अभी डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है बेटा। तो ये दो क्वेश्चन होमवर्क में करोगे, 29 हम लोग अभी डिस्कस कर लेते हैं डिटेल में 29th क्वेश्चन को, ठीक है ना। तो coming to next question number 29, that is on page number 7.33। 29th question है ऑन पेज नंबर 7.33, ठीक है ना। तो ध्यान देंगे क्वेश्चन नंबर 29 पे, ठीक है। नाउ हेलो स्टूडेंट्स, तो अब बेटा जो अपन अगला क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं क्वेश्चन 29, ध्यान देना। A B and C were partners in a firm, A died on 31 March 2018, ठीक है। तो ए की डेथ 31 मार्च 2018, मतलब जिस दिन बैलेंस शीट डेट है उसी दिन उसकी डेथ हो जाती है, ठीक है ना। फिर उसके बाद balance sheet of the firm, ये हमको बैलेंस शीट गिवन है उस दिन की, ठीक है ना। तो इसमें एक तो जनरल रिजर्व चल रहा है, डब्ल्यूसीएफ चल रहा है, पीएनएल चल रहा है, तीनों चीजें इसके अंदर चल रही है। असेट साइड में कोई भी goodwill नहीं है, ठीक है। On A's death it was found that patents were valueless. अब पेटेंट्स वैल्यूलेस है, पेटेंट्स 8000 के इसको जीरो में कन्वर्ट करना है। Furniture was to be brought down to 24,000। Furniture कितना है देखो चेक करो, 30 है, उसको 24 6000 कम करना है। Plant was to be reduced by 10,000, plant को 10,000 कम करना है। And there were liability of 7,000 account of workman compensation, दस हजार रुपए का फंड है उसमें 7,000 की लाइबिलिटी है। Pass general entry for above at the time of A's death, हमको सिर्फ जनरल एंट्रीज पास करनी है, ठीक है ना। अब इसमें एक चीज ध्यान रखना, क्योंकि पेटेंट वैल्यूलेस हो चुके हैं, फर्नीचर की वैल्यू कम हो चुकी है और अपने को प्लांट को रिड्यूस करना है, तो इसमें क्योंकि पेटेंट वैल्यूलेस हो गए, फर्नीचर की वैल्यू कम हो गई और प्लांट को रिड्यूस करना है, तो this adjustment will done through revaluation account. ये एडजस्टमेंट कहां से करना पड़ेगा बच्चों, रिवैल्यूएशन से, ठीक है ना। उसके बाद तुम्हारे पास वर्कमैन कंपनसेशन फंड 10,000 है और उसके अगेंस्ट क्लेम 7,000 है, तो आपका 3,000 फ्री है जो अमाउंट वापस पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, ठीक है ना। तो क्या जनरल एंट्रीज करेंगे, देखो ध्यान समझना, मैं पूरी जनरल एंट्रीज समझा देता हूँ, ठीक है ना।
फर्स्ट जर्नल एंट्री, मैंने असेट लाइबिलिटी को रिवैल्यू किया, पेटेंट कम करना था वैल्यूलेस, तो रिवैल्यूएशन टू पेटेंट। फर्नीचर हमको 24 पे लेकर आना है, मतलब फर्नीचर 6000 से कम करना है, ठीक है ना। और आपको बोल रहा है प्लांट को आपको दस हजार रुपये से कम करना है, तो प्लांट मैंने 10,000 कम कर दिया। तो revaluation to patent to furniture to plant, ये 24,000 की एंट्री हुई, मतलब रिवैल्यूएशन अकाउंट में डेबिट हो गया ये वाला amount. Workman compensation fund 10,000 था, 7,000 का क्लेम था, तो workman compensation fund 10,000 to workman compensation claim 7,000। अब बाकी 3,000 जो बचा वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो गया तीनों पार्टनर्स में, one is to one is to one में। बाकी जो 3,000 बचा वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो गया तीनों पार्टनर्स में in one is to one is to one, ठीक है ना। उसके बाद प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करना है 6,000, तो P N L to A to B to C, क्योंकि रेशियो गिवन नहीं है तो इक्वल रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया one is to one is to one, ठीक है ना। ये सारे कंसेप्ट अपन लोग पहले पढ़ चुके हैं। उसी तरह एक एंट्री और कर देना जनरल रिजर्व की, general reserve to A to B to C, ठीक है ना। मैंने शायद पीछे करी एक बार जनरल रिजर्व की एंट्री और देख लेना, नहीं करी तो भी आप एक और एंट्री कर देना। General reserve 9,000 to A 3,000 to B 3,000 to C 3,000, ठीक है ना। एक ये एंट्री और हो जाएगी जनरल रिजर्व की, to A to B to C, क्यों जनरल रिजर्व भी 9,000 चल रहा है। अब क्योंकि रिवैल्यूएशन में और कोई क्रेडिट नहीं है तो ये जो 24,000 है पूरा का पूरा रिवैल्यूएशन का क्या हो गया, लॉस हो गया। लॉस है तो तीनों पार्टनर्स में इक्वल डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा one is to one is to one में। तो देखो A B C to revaluation 24,000 को मैंने तीनों पार्टनर्स में इक्वल डिस्ट्रीब्यूट कर दिया 8,000 8,000 8,000। तो ये सारी एंट्रीज करने के बाद, ये सारी एंट्रीज करने के बाद अब फाइनल जो ए का फिगर आता है वो कितना आता है, देखो ए को ड्यू 40,000 तो कैपिटल का था, 1,000 उसका अपना ये वर्कमैन कंपनसेशन फंड वाला ए को मिला, 2,000 उसको पी एन एल वाला मिला, 3,000 हमको ए का ही अमाउंट निकालना है इसलिए पी एन एल 2,000 मिला, 3,000 उसको जनरल रिजर्व मिला और 8,000 का उसको लॉस चार्ज हो गया, ठीक है ना। तो फाइनल जो नेट अमाउंट ड्यू आ रहा है ए को वो 38,000 है, तो उसकी एंट्री कर दी A's capital account debit to A's executor, मतलब एग्जीक्यूटर नेट कितना अमाउंट ट्रांसफर हो जाएगा, 38,000 would be the net amount transfer to executor. Getting my point, ठीक है ना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है that is question number 32, ध्यान देना, Kavita, Leena and Monica, Kavita, Leena and Monica are partners in a firm sharing profit in the ratio one is to one is to three, ठीक है। Their capital account showed the following balance on 31st March 2012. Kavita 70,000, Leena 65,000 and Monica two lakh ten thousand. Kavita 70,000 है, लीना 65 है और मोनिका टू लाख टेन थाउजेंड है। Firm close its account every year on 31st March. 31st March को क्लोज करते हैं। कविता डाइड ऑन 30th सितंबर 2012, ठीक है, मतलब 6 मंथ्स के बाद डेथ हुई है, ठीक है ना। अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर भी पूरा हो गया है ना।
In the event of death the partnership deed provide for following. अब क्या क्या मिलेगा? Interest on capital 6% per annum पे, deceased partner share in goodwill will be calculated basis of 2 year purchase of the average of last 3 year, ठीक है। प्रॉफिट ऑफ द फर्म पिछले 3 साल के 1 लाख 110 और 90,000 है। Share in reserve fund of the firm will be paid, reserve fund firm का 60,000 है at the time of Kavita's death, और share of profit till date of death will be calculated basis of sales. तो ये सारी डिटेल है अपने को कैपिटल कविता's कैपिटल अकाउंट बनाना है। वैसे ये क्वेश्चन पैटर्न लगभग हम लोग काफी बार डिस्कस कर चुके हैं, फिर भी मैं तुमको कराता हूँ ताकि तुमको एक और कंसेप्ट एक बार और क्लियर हो जाएगा क्वेश्चन, ठीक है ना। तो कविता कैपिटल अकाउंट बनाना है तो ध्यान से देखेंगे कविता कैपिटल अकाउंट कैसे बनेगा, ठीक है ना। अब देखो बेटा ध्यान देना, क्वेश्चन वैसे बहुत सिंपल है, मैंने सॉल्व कर दिया है, ठीक है ना। ओपनिंग बैलेंस हमने 70,000 लिख दिया, ठीक है ना। ओपनिंग बैलेंस सबसे पहले लिखा। अगला पॉइंट बोल रहा है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल 6% पे, कैपिटल 70,000 है, 6% डेथ 6 मंथ्स बाद हुई है, तो capital interest on capital 2100 है, तो ये 2100 हमने यहाँ पोस्ट कर दिया बाय इंटरेस्ट ऑन कैपिटल 2100, ठीक है ना। goodwill का वैल्यू हमको एवरेज 3 इयर्स के हिसाब से निकालना है, 2 ईयर परचेज है, तो अगर मैं 3 साल का एवरेज लेता हूँ 1 लाख है और 2 ईयर परचेज पे goodwill आता है हमारा 2 लाख। अब ये जो 2 लाख का goodwill है this is divided in the gaining ratio one is sorry 2 lakh का तो goodwill हो गया और उसमें उसका शेयर 1/5 है, कविता का शेयर कितना है 1/5 है, तो 40,000 को हमने डिवाइड किया gaining ratio one is to three में, तो ये एल और एम ने कंपनसेट किया जो रिमेनिंग पार्टनर्स हैं, तो by L and by M 10 and 30,000, ठीक है ना। प्रॉफिट का शेयर पिछले साल के हिसाब से निकालना है, इसमें रिजर्व भी गिवन था हमको, तो रिजर्व का वैल्यू हमको 60,000 गिवन है, ठीक है ना। तो 60,000 रिजर्व है तो 1/5, 60,000 का 1/5 हमने रिजर्व उसको पेमेंट कर दिया बाय रिजर्व 12,000। प्रॉफिट का शेयर हमको 2 लाख पिछले साल का प्रॉफिट गिवन है, पिछले साल की सेल 20 लाख गिवन है, तो नेट प्रॉफिट का रेशियो 10% आता है और वो 10% हमने करंट ईयर की सेल्स पे अप्लाई कर दिया 4 लाख पे, तो 4 लाख का 10% मतलब 40,000 तुम्हारा करंट ईयर का प्रॉफिट हो गया और उसका फिर से 1/5, तो 8,000 अपना करंट ईयर का प्रॉफिट हो गया, तो वो बाय पीएनएल सस्पेंस एंट्री हो गई। इन सबको टोटल किया तो अब फाइनल अपने सामने जो एग्जीक्यूटर में आता है वो आता है 132,100, तो final balance in executor is 1,32,100, ठीक है ना। तो ये अपना क्वेश्चन नंबर 32 होता है। अब तुमको क्या करना है, 32 तक जितने क्वेश्चन मैंने करा लिए, एक तो उसमें कोई डाउट हो तो मेरे को बेटा व्हाट्सअप कर देना, double nine two nine four double one three six मेरा नंबर है। समझ आए तो video को लाइक कर देना, और अगर रेगुलर पढ़ रहे हो मेरे चैनल पे तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना, ठीक है ना। और कोई भी दिक्कत आए तो मेरे को आप व्हाट्सअप करो, मैं आपको कोशिश करूंगा व्हाट्सअप पे आपकी डाउट सॉल्व कर दूं, ठीक है ना। अब 32 के बाद जो अगले क्वेश्चन है वो हम लोग आगे वाले video के अंदर डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो टिल क्वेश्चन नंबर 32 हमारा एक बार काम कंप्लीट हो गया, ठीक है। चलो, thank you all of you.